Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस आलू प्याज की लच्छे पकौड़े की recipe लेके आई हूँ। जिसे बनाना जितना आसान है, खाने में उससे कहीं ज़्यादा स्वादिष्ट है ये। ये बहुत ही क्रिस्पी और करारे बन के तैयार होंगे। आपको देख के ही अंदाज़ा लग रहा होगा कितना टेस्टी और डिलीशियस दिख रहा है ना। ये देखिए कितना टेस्टी दिख रहा है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ये देखिए। तो अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो का recipe सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो चलिए हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने प्याज ले लिए हैं, पांच प्याज को छिलके ले लिया है, दो आलू ले लिए हैं और दो हरी मिर्ची ले लिया है। हरी मिर्ची को हम बारीक काटेंगे और आलू को कद्दूकस करके लेंगे और प्याज को भी बारीक बारीक काटेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे बारीक और पतला लंबा लंबा काटा है प्याज को। ऐसे ही प्याज को काटना है और आलू को कद्दूकस करके ले लिया है। मोटे वाले से कद्दूकस करना, इसको बारीक से नहीं करना है। तो चलिए अब हम पहले इसको बनाते हैं। एक बड़ा सा बाउल लेंगे, इसमें मैं ये सारे प्याज डाल देती हूँ। ये ट्रिक आप ज़रूर आजमाइएगा, इससे आपके प्याज बिल्कुल लच्छे लच्छे अलग हो जाएंगे। यहाँ पे मैंने बड़े बाउल में प्याज को डाल दिया है और हाथ से ही ऐसे क्रश करते जाएंगे। इससे क्या होगा, हमारे जो प्याज है ना, इसके एक एक पीस अलग अलग हो जाएंगे। इससे हमारे पकौड़े बहुत ही लच्छेदार बनके तैयार होएंगे। तो ये टिप्स ज़रूर आजमाइएगा आप। ये देखिए एक एक प्याज के लच्छे अलग हो रहे हैं। ये देखिए ऐसे ही करना है हमको। अब मैं इसमें ये अपने कद्दूकस किए हुए आलू डाल लूँगी। आलू को भी हमको मोटे वाले छेद से कद्दूकस करना है, जिससे इसके लच्छे अच्छे बनके तैयार हों। और बाद कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे, सारी हरी मिर्ची इसमें डाल दें। अब मैं यहाँ पे हाफ टी स्पून से भी कम हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्ची का पाउडर और हाफ टी स्पून ही गरम मसाले का पाउडर ऐड करा है। हाफ टी स्पून जीरा का है, खड़ा जीरा है, थोड़ी सी हींग ऐड कर रही हूँ, दो से तीन पिंच, और नमक स्वाद अनुसार। और साथ में यहाँ पे मैं सौंफ ऐड कर रही हूँ, ऑप्शनल है, और अजवाइन को क्रश करके डाल रही हूँ। सौंफ और अजवाइन दोनों ऑप्शनल है, पर इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। दोनों हाफ हाफ टी स्पून ऐड करा है मैंने। अब मैं यहाँ पे बेसन ऐड कर रही हूँ। मैं यहाँ पे बड़े चम्मच से बेसन ऐड कर रही हूँ। अभी मैं पाँच छः चम्मच करीब ऐड करूँगी, फिर उसके बाद देखते हैं अगर ज़रूरत पड़ेगी तो और ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने अभी पाँच चम्मच करीब ऐड कर दिया है। देखिए बेसन डाल दिया है मैंने। और यहाँ पे मैं ज़रा सा ही पानी डालूंगी, ज़्यादा पानी नहीं डालूंगी। सबसे पहले तो ऐसे ही इसको मैश करेंगे, क्योंकि आलू और प्याज खुद ही मॉइस्चर छोड़ता है। अब मैं ज़रा सा ही पानी डालूंगी, मुश्किल से एक चम्मच ही पानी डाला है मैंने। और इसको मिक्स करके देखती हूँ कि हमको पानी की और ज़रूरत है कि नहीं है। ये देखिए ये अच्छे से मिक्स हो रहा है।
अभी हम थोड़ा गाढ़ा लग रहा लग रहा है तो थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल लेंगे ताकि ये अच्छा सा बैटर बन जाए। यहाँ पे मैंने गरम तेल होने के लिए रख दिया है, कढ़ाई चढ़ा दी है। तो चलिए अपने पकौड़े हम तल लेते हैं, इसको फ्राई करेंगे। ये छोटे छोटे पीसेस डालेंगे, बिल्कुल छोटे छोटे, जितने छोटे पीसेस आप तोड़ सकते हो ना, तेल में उतने छोटे पीसेस तोड़ना, इससे बहुत ही क्रिस्पी और करारे बनेंगे। और गैस का फ्लेम मीडियम हाई रखना है। और हम अपने मन मुताबिक इसमें डाल लेंगे, जितना एक बार में आएगा उतना ही डालेंगे। इसको उलट पलट के अच्छे से क्रिस्पी करेंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसको अपने ब्रेकफास्ट में बनाइए या टी टाइम स्नैक के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा, बच्चे बड़े सबको पसंद आएगा। ये देखिए, इसको ऐसे उलट पलट के बिल्कुल क्रिस्पी होने तक हम इसको फ्राई करेंगे और हम इसको निकाल लेंगे। हमारा बन के तैयार हो गया है। इसको बनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। ये पूरी recipe आपको पाँच से दस मिनट में बन के तैयार हो जाती है। इसको सॉस या चटनी के साथ गर्मा गर्म सर्व करिए। देखिए बन के तैयार है। तो अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत ही ये क्रिस्पी और करारे बन के तैयार हुए हैं। ये देख देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये लीजिए, इंजॉय करिए। Thank you.